कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि फेसबुक में जो वॉच हिस्ट्री है उसको आप कैसे डिलीट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वॉच हिस्ट्री डिलीट कर दें ताकि किसी को पता ना चल सके कि आपने क्या-क्या यहाँ पे एक्टिविटी की है, तो उस वीडियो को आप इस आज की इस वीडियो में आप वो सीखेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए फेसबुक में वॉच हिस्ट्री डिलीट करने के लिए सिंपल से फेसबुक को ओपन करेंगे। जैसे मैंने फेसबुक को ओपन किया, यहाँ पे देखते हैं मैंने फेसबुक सर्च किया, फेसबुक को ओपन किया। जैसे मैंने फेसबुक को ओपन किया, अब आपको क्या करना, थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक कर लेना। जैसे आप थ्री डॉट पे क्लिक करते नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन मिलेगा? सेटिंग एंड प्राइवेसी वाला ऑप्शन। सिंपल से आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एक्टिविटी लॉग। देखिए योर इन्फॉर्मेशन में है, ध्यान दीजिए योर इन्फॉर्मेशन में एक्टिविटी लॉग है, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं manage your post, manage your tag, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जा रहे होंगे। View group, view profile, view connection, view login action. एक ऑप्शन आपको मिलेगा व्यू एक्टिविटी हिस्ट्री। क्लियर, आपको व्यू एक्टिविटी हिस्ट्री पे आपको क्लिक करना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पर देख सकते हैं जितना 11 जुलाई को आपने क्या-क्या देखा, उसके बाद 10 जुलाई को आपने क्या-क्या देखा, 8 जुलाई, 7 जुलाई। क्योंकि मैं फेसबुक, फेसबुक पे कम एक्टिव रहता हूँ, इंस्टाग्राम पे कम एक्टिव रहता हूँ, सबसे ज़्यादा एक्टिव मैं यूट्यूब पे रहता हूँ, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा हिस्ट्री नहीं है। अगर आप ज़्यादा फेसबुक पे एक्टिव रहते हो तो ज़्यादा यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे डिलीट करने की बात मैं करूँ तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं view, change audience, hide from profile, move to archive, move to trash. तो आपको क्या करना, मूव टू ट्रैश पे क्लिक करना, मूव टू ट्रैश कर देना, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, मूव टू ट्रैश में कर दिया। अब उसके बाद अब यहाँ पे डिलीट हो गया, अभी परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ। आप इसका ध्यान रखना होगा आपको कि परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ। परमानेंटली डिलीट करने के लिए आपको ट्रैश में देख सकते हैं ऊपर ट्रैश है, इस पर आपको क्लिक करना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से डिलीट करेंगे। अब ये परमानेंटली डिलीट हो चुका है, मतलब परमानेंटली डिलीट अब हुआ है, पहले परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ था, पहले ट्रैश बिन में आया था। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, आपने सीखा होगा फेसबुक में वॉच हिस्ट्री जो भी आप एक्टिविटी कर रहे हैं उसको परमानेंटली या टेम्परेरी कैसे डिलीट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all YouTube family.